यूपी के जनपद अलीगड में 20 दिन बीटने के बाब जूद भी CAA को लेकर AMU के छात्रों का धन्ना पदर्शन जारी है छात्रों ने जुम्हें की नमाज के बाद बाबा सेयद गेट पर एकटा होनी की बाद पुलिस से कही जिसको लेकर पुलिस पूरे तरीके से एक्सन मोर में AMU केंपस पर नजार आ रही है आपको बताता है कि सभी चात्रे गठा होकर सरकार के नाम लेखा ग्यापन जिला प्रसासन को सोबेंगे चात्रों की ग्यापन की वासुमतर जिला प्रसासन पूरे तरीके से एक्षन मूर में है वाटर कैनन से लेकर फायरिफिकेट सब मुझूद है फिलाल पुलिस दलवल के साथ पुलिस एम्यू सरक्रिपल देनाते आपको बताते हैं बीचे पंदर दिसम्मर को चात्रवा पुलिस के हिंसा जड़प में के बाद उनिवर्ष्टी को उप्तरप की राध्पूरी पाथ जन्मरी तक के लिए बंद कर रखा था ऐनी आज इसके मुताबिक 6 जन्मरी को उनिवर्ष्टी खुलने के बाद चात्रों की बढ़ाई शुरू हो जाती है लेकिन केंबस में कबाना है पूरे मामने में सियो सिविल लाइन अनिल समानिया ने बदाए कि आज जुमे की नमाज है जुमे की नमाज के बाद चात्रों की वावा सयद गेट पर एकट्टा होनी की सूचना प्राप्त हुई है जिसको लेकर पुलिश ने पैदल मार्च किया है और वाटर केनन फायर बिलेट सहीत एक कम्पनी आरालायपुर एक कम्पनी पियसी के साथ सिविल पुलिस पोर्स ते राप्त हुई है जुमे की नमाज को लेकर जिला परसासन पूरी तरह अलर्ट दिखाई देड़ा है आपको बताते हैं कि 20 दिसंबर बीते सुप्रवार को बात की जाए AMU सरकिल की तो AMU सरकिल पर भारी संक्या में फोर्स तेहनात कर दी गई है कोई SSP आकास कुलारी के निर्देश पर समस्थाना अध्यचों को यह निर्देश दे दियेंगें संबेदन सील इलाकों में पैदल गस्त पर सहर में सांते अमन चेहन की अपील की जाए दीपक सरमा समाचार प्राइम 24 अलीगर्ड कारियफ हैं सिविल पुलिस हैं और फायर टेंकर को माँ खड़ा किया गया है